Hello dear student, welcome to Shubham lecturer channel. तो स्टूडेंट, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे अमीबिएसिस अथवा अमीबीय पेचिश। आपके मानव स्वास्थ्य एवं रोग का ये पार्ट सेवन है, यानी कि सिक्स वीडियो मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दिया है, आप लोग जाकर प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। तो बच्चों, अमीबिएसिस अथवा अमीबीय पेचिश क्या होता है, किसके कारण होता है, इसके लक्षण क्या है, उपचार कैसे कर सकते हैं, तो चलिए हम लोग सीखते हैं। तो देखिए बच्चों, अमीबिएसिस जैसा कि आपको नाम से ही लग रहा होगा कि अमीबा, अमीबिएसिस या अमीबीय पेचिश से निकल रहा है वर्ड अमीबा, ठीक है। तो अमीबा एक प्रोटोजोआ है। तो देखिए ये एक अमीबा ही है, यानी कि एक प्रोटोजोआ के कारण ही अमीबिएसिस होता है। तो देखिए कौन सा प्रोटोजोआ है, तो अमीबिएसिस बीमारी एक प्रोटोजोआ जिसका नाम है बच्चों एंट अमीबा, लिख लीजिए, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एंट अमीबा हिस्टोलिटिका, नाम तो थोड़ा बड़ा है, ठीक है, लेकिन आसान है। Entamoeba histolytica द्वारा होता है। तो बच्चों, जो अमीबिएसिस अथवा अमीबीय पेचिश बीमारी है वो एक प्रोटोजोआ, एक ये संघ है, ठीक है, फाइलम है, जिसके फाइलम के अंदर Entamoeba histolytica आता है, ठीक है, परजीवी। तो इसी के कारण होता है अमीबिएसिस अथवा अमीबीय पेचिश, ठीक है। अब बच्चों, जैसे पेचिश वर्ड आ गया तो आप लोग समझ सकते हैं ये किस ऑर्गन को हमारे शरीर में प्रभावित करता है। तो जो हमारी बड़ी आंत होती है बच्चों, जो हमारी बड़ी आंत होती है ना, उसी को ये अमीबिएसिस जो है इफेक्ट मारता करता है, ठीक है, बड़ी आंत को। तो याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है कि ये हमारे किस अंग को प्रभावित करता है। तो बड़ी आंत यानी कि लार्ज इंटेस्टाइन जो हमारी होती है उसमें ये अमीबिएसिस, ये प्रोटोजोआ Entamoeba histolytica दूषित भोजन या जल के द्वारा हमारे अंदर चला जाता है, जो कि जब आप जानते हैं कि कुछ खाने के बाद जो हमारा पूरा सिस्टम है, ठीक है, जो पदार्थ होते हैं वो जाकर इसी बड़ी आंत में इकट्ठा हो जाते हैं। तो ये भी बड़ी आंत में चला जाता है खाने के साथ, पानी के साथ, और वहां पर घाव पैदा कर देता है, जिससे क्या होता है, मल के साथ क्या निकलता है, खून और म्यूकस निकलते रहते हैं। तो चलिए आगे हम लोग देखते हैं। अब देखिए बच्चों, अमीबियासिस का कारण क्या है। कारण जैसा कि आप लोग सिंपली समझ सकते हैं, कारण है बच्चों कि घरेलू मक्खियां परजीवी को संक्रमित व्यक्ति के मल से खाद्य और खाद्य पदार्थों तक लाकर उन्हें दूषित करती हैं। यानी कि होता क्यों है बच्चों, मान लीजिए कोई मनुष्य है, उसको अमीबिएसिस है, ठीक है, उसने मल त्याग किया, ठीक है, तो मल त्याग के बाद ये देखिए मल से जो घरेलू मक्खियां होती हैं वो उस मल पर बैठती हैं। मान लीजिए मल है, ठीक है, इस पर कुछ मक्खियां आकर बैठ गई, ठीक है, तो इस पर बच्चों कोई मक्खी मान लीजिए बैठी, ठीक है, वो इस पर बैठ गई और उसके बाद जाकर व्यक्ति के मल पर बैठकर वो इस पर बैठकर जाकर किसी भोजन में बैठ गई या पानी में बैठ गई, उसको मनुष्य, स्वस्थ मनुष्य ने पी लिया या खा लिया तो उसको भी ये अमीबियासिस हो जाता है। देखिए क्या कारण है, जो घरेलू मक्खियां होती हैं बच्चों, वो परजीवी, परजीवी का मतलब एंटामीबा हिस्टोलिटिका को संक्रमित व्यक्ति के मल से, संक्रमित व्यक्ति के मल से खाद्य और खाद्य पदार्थों तक लाकर उन्हें संदूषित कर देती हैं, ठीक है। यानी कि जब एंटामीबा हिस्टोलिटिका मनुष्य के शरीर में चला जाता है तो वो यहाँ पर बच्चों छोटे छोटे पुटिकाओं के रूप में होता है। यानी कि इसी एंटामीबा हिस्टोलिटिका के जो होते हैं बच्चे, अंडे जो होते हैं वो इसी मल के साथ बाहर आते हैं और उन्हीं अंडों पर ये बैठकर ये जो है मक्खी उसी अंडों पर बैठ जाती है और उसी को लेकर जाती है और भोजन को संक्रमित कर देती है, ठीक है। उसको मनुष्य ग्रहण करता है, उससे भी अमीबियासिस हो जाता है। सिंपल सा कारण है। ये मधुमक्खी जो है ये हमें इस रोग में काफी हानि पहुंचाती है, ठीक है। अब बच्चों लक्षण तो हमारा हो गया, कारण तो हमारा हो गया कि किस कारण होता है, कैसे होता है, ठीक है। हम लोग लक्षण देखते हैं बच्चों। अगर ये रोग मान लीजिए अभी तक मैंने बताया कि किसके कारण होता है, कैसे होता है, अब अगर हो जाता है तो उसके लक्षण कौन कौन से होते हैं। तो देखिए लक्षण है पेट में दर्द व ऐंठन, पेट में बच्चों दर्द होगा, ऐंठन बना रहेगा, ठीक है। वमन की इच्छा, उल्टी की इच्छा होगी, सिर में दर्द हो रहेगा, ठीक है, सिर में दर्द हुआ, शरीर कमजोर हो जाएगा, आंखों के आसपास काले घेरे बन जाएंगे। चार लक्षण है बच्चों, याद कर लीजिए, ठीक है। अब बच्चों इसका उपचार भी होता होगा, तो उपचार में क्या करना है, आपको सावधान रहना है, ये होगा ही नहीं। भोजन को अच्छी तरह पका कर खाइए, नियमित नहाइए, नाखून काटिए और भोजन से पूर्व हाथ धोइए, ठीक है। और रोगी जो मनुष्य है बच्चों, उसको स्वस्थ मनुष्य से दूर रहना चाहिए, ठीक है, ये आपको याद रखना है। तो स्वच्छ जल का प्रयोग कीजिए, हाथ धोकर खाइए, फल लाइए उसको भी धोकर खाइए, सब्जी को भी धोकर खाइए, नियमित नहाइए, नाखून काटिए, ये सब हैं। कुछ दवाएं भी इसके लिए होती हैं जिनमें मैं आपको कुछ के नाम बता देता हूं यहीं पर। जैसे है बच्चों फ्यूमेजिलिन, इरेथ्रोमाइसिन, बायोमेडिक दी, डिपेंडॉल एम, और उसके बाद में डाइडोक्विन, ट्राइडेजॉल, मेट्रोजिल, एमनोजिल, ठीक है, एमजोल, ह्यूमेटिन आदि ये औषधियां कुछ होती हैं मेडिसिन्स, ठीक है। ये सब जो है इस उपचार में काम आती हैं। तो आशा करता हूं कि आपको ये पूरा प्रोसेस समझ में आ गया होगा कि Amoebiasis क्या है, होता क्यों है। ऐसे ही आप लिख लीजिएगा बोर्ड एग्जाम में बहुत अच्छे नंबर आपको पूरे के पूरे दे दिए जाएंगे। देखिए मानव स्वास्थ्य एवं रोग में मैंने आपको अमीबियासिस के बारे में बताया, इसमें आपको दो बातें याद रखनी है। फर्स्ट है कि ये एंटामीबा हिस्टोलिटिका के कारण होता है, ठीक है। एंटामीबा हिस्टोलिटिका जब भोजन या पानी के साथ मनुष्य के शरीर के अंदर जाती है तो बड़ी आंत में कुछ उसके अंडे होते हैं, ठीक है, वो मल के साथ बाहर निकलते हैं। मक्खियां उन मल पर बैठकर फिर भोजन और पानी को दूषित करती हैं, दूसरे मनुष्य में फैलाती हैं। लक्षण मैंने आपको बताया, उपचार बताया, तो I hope कि आपको ये सब समझ में आ चुका होगा। लिख लीजिए, नोट कर लीजिए, समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो बच्चों, आशा करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा। तो पसंद आया हो तो फटाफट लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए। कुछ बच्चे, कुछ फ्रेंड आपके होंगे जिनको इन वीडियो की ज़रूरत है, उनको भी शेयर कर दीजिए, ठीक है। और लाइक कर, कर दीजिए फटाक से नहीं वीडियो, क्योंकि लाइक से हमें मोटिवेशन मिलता है, हम आपको अच्छे अच्छे वीडियो प्रोवाइड कराएंगे। तो थैंक यू स्टूडेंट।